Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे गर्भावस्था में गर्भवती महिला को जो उल्टी होती है उसकी परेशानी के बारे में। गर्भावस्था में उल्टियाँ होना अच्छी बात है। उल्टी होने का ये संकेत होता है कि आपकी गर्भावस्था बढ़ने के लिए जो ज़रूरी हार्मोन्स होते हैं वो आपकी बॉडी में सही तरह से बढ़ रहे हैं। तो मैं आपको इस वीडियो के ज़रिए कुछ छोटी-छोटी बातें बताना चाहती हूँ जिससे आपको उल्टियों से होने वाली परेशानी कम हो जाए। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपको उल्टी होने पर भी खाना नहीं छोड़ना चाहिए। हर दो घंटे में आपको कुछ ना कुछ खाते रहना चाहिए, क्योंकि आपको तो पता ही है कि आपके गर्भ में एक बच्चा पल रहा है और ऐसे में अगर आप नहीं खाएंगी तो आपके बच्चे को न्यूट्रिएंट्स कैसे मिलेगा, आपके बच्चे की ग्रोथ कैसे होगी। इसके अलावा आपके डॉक्टर ने जो आपको दवाई दी है वो आपको खाने से पहले लेना है। मोस्टली महिलाएं ये गलती करती हैं कि पहले वो खाना खाती हैं और उसके बाद वो दवाई लेती हैं। इससे दवाई का असर नहीं होता है और आपकी उल्टी होने पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि गर्भवती महिलाओं को मोस्टली खाना खाने के बाद ही उल्टी आती है और ऐसे में अगर आप खाना खाने के बाद दवाई लेंगे तो फिर दवाई का असर कब होगा। इसलिए ध्यान रखिए कि हमेशा आपको खाली पेट यानी कि बासी मुंह आपको दवाई लेनी है, फिर उसके आधे या एक घंटे के बाद आपको खाना खाना चाहिए। इसके अलावा गर्भवती महिलाओं को हमेशा सुबह उठते ही जी मचलाना या उल्टी होने की प्रॉब्लम होती है। इसके लिए आप एक उपाय कर सकती हैं कि आप जैसे ही सुबह उठती हैं, सुबह उठते ही आपको बिना ब्रश किए हुए यानी कि बासी मुंह बेड से नीचे उतरने से पहले आपको दो या तीन बिस्किट खा लेना है और उसके बाद बेड से नीचे उतरना है। बिना ब्रश किए हुए खाना सुनने में और करने में थोड़ा अजीब लगता है, बट इससे डेफिनेटली आपकी परेशानी कम होगी। इसके अलावा हर एक गर्भवती महिला को अलग-अलग डाइट सूट करता है। किसी को ड्राई डाइट सूट करता है तो किसी को लिक्विड डाइट सूट करता है। तो ये आपको पता करना होगा कि आपको कौन सा डाइट सूट करता है। आपको जो भी डाइट सूट करता हो वो आपको हर दो घंटे में थोड़ी-थोड़ी देर पे लेते रहना चाहिए। बट अगर आप अपनी गर्भावस्था में सूखी चीज़ जैसे टोस्ट या मुरमुरा खाती रहती हैं तो आपकी उल्टी की परेशानी कम होगी। और एक इंपॉर्टेंट बात, प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में मीन्स स्टार्टिंग के थ्री मंथ्स तक आपको आइडियल डाइट के बारे में ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए। आपका जो दिल करे, जो आपको सूट करे, जिससे आपको उल्टी की प्रॉब्लम ना हो, आपको वो हर दो घंटे में लेते रहना चाहिए। और जैसे ही आपके थ्री मंथ्स पूरे हो जाते हैं उसके बाद आपको आइडियल डाइट फॉलो करना चाहिए। एक और इम्पॉर्टेंट बात, उल्टी होने की वजह से आपकी बॉडी में पानी की कमी हो जाती है, जिससे आपको डिहाइड्रेशन हो सकता है। तो आपको डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम ना फेस करना पड़े, इसलिए आपको जितना हो सके उतना पानी पीते रहना चाहिए, लिक्विड चीज़ लेते रहना चाहिए। एंड में मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि अगर इतना सारा उपाय करने के बाद भी आपकी उल्टी होने की प्रॉब्लम कम नहीं हो रही है और इसका असर आपकी हेल्थ पे पड़ रहा है, जैसे आपका शुगर लेवल लो हो रहा है या आपको चक्कर आने की प्रॉब्लम हो रही है, तो इस केस में आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए। तो गर्भावस्था में होने वाली उल्टियों के बारे में मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बताई है।
इसके अलावा अगर आपका कोई और डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you for watching.